Hello Everyone, एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का हमारे इस चैनल में, जहां पर हम लोग बात कर रहे हैं नीट और नीट से रिलेटेड टॉपिक्स के बारे में। और अभी फिलहाल तो कट ऑफ्स के बारे में बात चल रही है, तो नीट और नीट से रिलेटेड कट ऑफ्स की हम बात करेंगे। इसके पहले हम लोगों ने कुछ स्टेट लेवल के कॉलेजेस जो है वो कवर करे हुए हैं, वो आप वहां पर देख सकते हैं। और साथ ही साथ आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, आज हम लोग एक और इंडिविजुअल कॉलेज कवर कर रहे हैं जिसका नाम है Seth GS medical college Mumbai, यानी कि सेठ गोवर्धन दास सुंदर दास मेडिकल कॉलेज मुंबई। अगर इस कॉलेज की बात करें और इस कॉलेज के एस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो भैया उन्नीस सौ छब्बीस में ये कॉलेज जो है ये इस्टेब्लिश हुआ था। और उन्नीस सौ छब्बीस में इस्टेब्लिश होने के बाद ये कॉलेज भैया झंडे गाड़ता ही जा रहा है, जबरदस्त पढ़ा रहा है बच्चों को और जबरदस्त डॉक्टर जो है निकाल रहा है। अगर इस कॉलेज के बारे में बात करें तो ये कॉलेज कभी टॉप फिफ्टीन से ऊपर तो मतलब ऊपर बोले नीचे बोले, टॉप फिफ्टीन से नीचे तो गिरा ही नहीं है। इसकी रैंक हमेशा टॉप फिफ्टीन में रही है। इंडिया के one of the best colleges में ये कॉलेज आता है। और अगर इसके अंदर आप लोगों को एडमिशन लेना है तो आपकी रैंक भी उस हिसाब से होनी चाहिए, ज़बरदस्त होनी चाहिए, तब जाकर आपको इस कॉलेज के अंदर एडमिशन लेने का प्रिविलेज जो है वो मिल सकता है। लगभग लगभग you know ये कॉलेज जो है इसके अंदर अट्ठारह सौ बेड जो है वो लगे हुए हैं और वन पॉइंट एट मिलियन यानी कि लगभग लगभग अट्ठारह लाख लोग जो हैं वो हर साल यहाँ पर अपना इलाज करवाते हैं, जो वॉक इन होते हैं, मतलब आने जाने वाले। और कम से कम कम से कम पिचासी हज़ार ऐसे लोग हैं जो यहाँ पर एडमिट होने के बाद अपना इलाज करवाकर और फिर चलते बनते हैं, चले जाते हैं। तो one of the best prestigious, renowned, well known and great college of you know India and in Mumbai, Seth Gordhan Das Sundar Das medical college. अब इसके कट ऑफ के बारे में आप बात कर सकते हैं, भैया देख ही लो, मैंने बोला था बहुत मुश्किल है। जनरल कैटेगरी में दो हज़ार बीस में ये गया हुआ है बानवे से लेकर नौ सौ पैंतीस पे। ओबीसी तब लगता नहीं था कोटा। एससी की बात करें तो दो हज़ार पैंसठ से लेकर दस हज़ार चार सौ बावन तक गया है। एंड एसटी की बात करें तो तेरह हज़ार एक सौ उन्नबे से लेकर छब्बीस हज़ार पाँच सौ उनसठ तक ये कॉलेज गया हुआ है। यानी कि अगर आप लोगों को इस कॉलेज के अंदर एडमिशन लेना है तो आप लोगों को general OBC SC ST category में ये रैंक्स या तो लानी पड़ेंगी या इनके बीच में कहीं आना पड़ेगा, तब जाकर आपके लिए एडमिशन के कुछ चांसेस जो हैं वो बन सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि मिल ही जाएगा। तो ये आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी है भाई, रैंक आपकी इस तरीके की होनी चाहिए, कट ऑफ आपका इस तरीके का होना चाहिए। साथ ही अगर हम सैनिक कोटा, फ्रीडम फाइटर या फिर फिजिकली हैंडीकैप्ड कोटों की बात करें तो आप लोगों को पता ही है, मैं फिर से बता देता हूं, अगर आपने मेरे पिछले वीडियोस देखे होंगे तो मैंने उसमें भी बताया है कि इन सीट्स की जो रैंक होती है वो ऑफिशियल रैंक वही होती है जिस पर बच्चा इनको ग्रैब कर लेता है, इसलिए इसकी कोई रैंक जो है वो प्रिडिक्ट नहीं की जा सकती। तो दो हज़ार इक्कीस में जो भी आएगी वो हम देख लेंगे। अब अगर आप इन सब पचड़ों में नहीं पढ़ना चाहते, अब आप कहते हैं सर ये सब मुझे नहीं समझना, ये सब मुझे नहीं समझ में आता, तो आप एक काम ये कर सकते हैं कि नीचे हमारा नीट का प्रिडिक्टर दिया हुआ है, तो वो जो नीट का प्रिडिक्टर नीचे दिया हुआ है उसको आप देख सकते हैं और उसको देखकर एक जगह आप अपनी रैंक डालिएगा, एक जगह आप अपनी you know category डालिएगा। रैंक और कैटेगरी दोनों साथ में डालने के बाद जैसे ही आप सर्च का बटन दबाएंगे सारी की सारी लिस्ट जो है वो आप लोगों के सामने आ जाएगी और उस लिस्ट में आप लोगों को पता पड़ जाएगा कि कौन-कौन से कॉलेजेस जो है वो आपको मिलने की संभावना है। तो वो प्रेडिक्टर जरूर देखिएगा। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा एक प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म होगा, वो जरूर भरिएगा, क्योंकि उससे आपके फ्यूचर को you know एक अच्छी एक अच्छा बूस्ट मिलेगा, क्योंकि हमारे मेंटोर्स जो हैं, हमारे काउंसलर्स जो हैं, वो आपसे इस बारे में डिस्कस करेंगे और आपको एडवाइस देंगे आपके करियर के लिए। एंड उसी के साथ साथ वहाँ पर एक टेलीग्राम का लिंक भी होगा, तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो भी आप लोगों को देखना है, क्योंकि जो टेलीग्राम का लिंक है वो आप लोगों को सारे के सारे लेटेस्ट अपडेट्स देने वाला है। सारी की सारी लेटेस्ट चीज़ें उस टेलीग्राम के लिंक पर डल जाएंगी, आप लोगों को पता पड़ जाएगा। एंड व्हाट्सएप तो हमारा दिया ही हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर आप हमसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं व्हाट्सएप के थ्रू तो आप हमसे व्हाट्सएप के थ्रू भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, अपनी सारी क्वेरीज के सोल्यूशन हमसे ले सकते हैं। तो दोस्तों आज हम लोग बात कर रहे थे Seth GS medical college Mumbai Maharashtra के बारे में। I hope आप लोगों को कट ऑफ जो है और उसके नीट के कट ऑफ के बारे में, तो कट ऑफ जो है आप लोगों को I hope अच्छा लगा होगा। नहीं समझ में आया हो तो नीट का प्रिडिक्टर डाउनलोड कर लेना, उसमें देख लेना, सब कुछ समझ में आ जाएगा। और साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में फैलाओ, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, ताकि आपके जो दूसरे दोस्त हैं उनको भी ये नॉलेज जो है वो मिल सके और ये नॉलेज लेने के बाद वो भी you know आसानी से चूज कर सकेंगे किस कॉलेज में उनका भविष्य ज़्यादा अच्छा है और किस कॉलेज में उन्हें नहीं जाना चाहिए या किस कॉलेज की तरफ उन्हें नहीं देखना चाहिए। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो जो है उसमें मजा आया होगा आप लोगों को। इसी तरीके से बने रहिए हमारे चैनल पर। मैं हूं अर्पित कुमार शर्मा और फिर से आऊंगा एक और नया वीडियो लेकर, एक और नए कट ऑफ के साथ। तब तक के लिए love you all, take care and hasta la vista, bye bye.